Hello friends, welcome again. मैं हूँ अर्पेत और आज हम BA First Year का Education का Paper discuss करने जा रहे हैं. ये First Paper है, तो National Education Policy के हिसाब से इसका Exam First Semester में होगा. तो ये BA का First Semester का Paper है Education का और आएए चलिए इसको शुरू करते हैं. दोस्तों आपके सामने BA Part 1 यानि की BA First Year का First Paper Education का आपके सामने हैं और ये National Education Policy के अनुसार, उसकी गाइडलाइन्स के अनुसार इसको बनाया गया है. तो क्योंकि ये First Paper है, इसका मतलब ये है कि ये First Semester का Paper है, क्योंकि जो Second Paper है, वो Second Semester में आता है. तो Education First Semester BA First Year का Paper है, इसका नाम क्या है? Conceptual Framework of Education. 2022 का ये Paper है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक्जाम में 2 घंटे का समय मिलेगा, 2 hours time है, और Maximum Marks 75 हैं, यानि कि ये 75 नंबर का Paper है. तो आईए देखते हैं कि आपर क्या निर्देश दिये गए हैं? यह प्रश्ण पत्र तीन खंडों आबा एवं सा में विभाजित है, प्रतेक खंड में दिये गए निर्देशों का पालन आपको करना है. खंड आबा एवं सा क्रमशा, 9, 36 और 30 अंकों के हैं, यानि 9, 36, 30 अभियरती प्रश्णों के उत्तर क्रमानुसाद लिखें, यदि किसी प्रश्ण के कई भाग हों, तो उनके उत्तर एक ही तार्दमे में लिखे जाएं. तो सबसे पहले आपके सामने section A है, जो की अतिलग उत्तरी प्रश्ण है, यानि very short answer type के question है इसमें, और यहाँ पर है क्या, कि इस खंड में केवल एक प्रश्ण है, जिसके 5 उप्रश्ण है, किनी 3 उप्रश्णों का उत्तर आपको इन में से देना है, यानि 5 question में से आपको क प्राचीन के answer देने है, इसके प्रतेक उप्रश्ण में शब्द सीमा 50 है, 50 पेज मतलब, sorry, 50 शब्द का मतलब होता है, आधा पेज, प्रतेक उप्रश्ण तीन अंकों का है, तो पहला question हम देखते है, प्राचीन भातिये ज्यान परंपरा की आउधारना स्पष्ट कीजिए, तो यह है आपका पहला question, दूसरा है, गुरु और शिक्षा को परिभाशित कीजिए, तो दो question हो गए, तीसरा है, प्राचीन भातिये ज्यान परंपरा के संदर में शिक्षा का अल्थ समझाईए, और D, यानि की चौथा question है, विद्या ज्यान की आउधारना स्पष्ट कीज और E, यानि की पाच्वा और आखरी question इस section में है, आपका पूर प्रात्मिक शिक्षा के महत्व पर प्रकाश डालिए, तो यह हो गए 5 question, इसमें से आपको केवल 3 ही attempt करने हैं, अब आ रहा है आपका section B, जो की लगुतरी प्रश्ण हैं, या short answer type question हैं और इसमें क्या है कि अंतरगत कुल साथ प्रश्ण हैं, इस खंड से केवल 4 उप्रश्णों का उत्तर आपको देना है, यानि कि आपको साथ question है, जिनमें से केवल आपको 4 का ही answer देना है, इसमें प्रतेक उप्रश्ण की शब्द सीमा 225 शब्द है, यानि कि आपको 2 से 2.5 पेज में इसका answer उसे 2.5 पेज मान रहे हैं, ऐसे ही आप लिखिये से ज़्यादा मत लिखिएगा, तो यहाँ पर देखिए पहला question क्या है कि आपचारिक तथा अनपचारिक शिक्षा में अंतर सपष्ट कीजिए, यह आपका पहला question है, दूसरा है, परिवार बालक की प्रधाम पाच्छाला है, इस कथन की आपको यहाँ पर व्याख्या करनी है, सामाजिक गतिशीलता क्या है, यह आपका तीसरा question है, और चौर्धा question है कि राष्ट्री एकता में कौन कौन सी मुख्य बाधाए हैं, इसके बाद नेक्स question है, इसमें है कि पूर प्रात्मिक शिक्षा के एक मॉडल के र पर प्रकाश डालना है, नेक्स question है, आवकाश का अर्थ एवं प्रमुक शैक्षिक कारिकरम के बारे में यहाँ पर आपको लिखना है, और इसमें आखरी question है आपका माधिमिक शिक्षा एवं NCEIT की भूमिका के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है, तो यह हो गया आपका section B भी complete, अब हमारा section C आ रहा है, जो कि दीर उत्तरी प्रशन है, और यहाँ पर आपको जो है, प्रशन संख्या 3 के अंतरगत कुल 4 उत्तर उत्तर आपको देना है, इसमें प्रतेक उप्रशन की शब्द सीमा 475 शब्द है, यानि कि आपको 4-5 पेज में इसका अंसर लिखना है, प्रतेक उप्रशन 15 अंकों का है, तो चलिए देखते हैं, पहला question है कि मादेमिक शिक्षा क्या है, मादेमिक शिक्षा के उद्देशे तथा महत उपर प्रकाश ढालिए, तो यह हो गया पहला question, दूसरा है कि CBSC तथा state board पर निबंध लिखिए, तो आप हो सकता है कि जिसे UP board, बिहार board, राजस्थान board, तो यह जो है आपको इन दोनों पर निबंध लिखना है, इसके बाद है कि अंतर राश्त्रिये अवबोद के विकास में यूनसको की भूमिका क्या है, इसके बारे में आपको लिखना है, और यहाँ पर आपका last question है कि सामाजिक परिवतन से आप क्या समझते हैं, सामाजिक परिवतन में शिक्षा की भूमिका की विवेचना कीजिए, तो यह हो गया है, आपके सभी question complete, और उमीदे कि वीडियो आपके लिए useful है, आप